भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया पहले टेस्ट मुकाबले में जो भारत को शर्मनाक हार मिली, इस हार के बाद न केवल भारतीय दिग्गज क्रिकेटर बल्कि ऑस्ट्रेलियन एंड पाकिस्तान के कुछ क्रिकेटर भी बहुत ही ज्यादा मजाक उड़ा रहे हैं टीम इंडिया का। जी हाँ, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ दिग्गज खिलाड़ियों का रिएक्शंस क्या रहा है भारत की इस हार के ऊपर, कैसे शोएब अख्तर, वसीम जाफर, ऑस्ट्रेलिया के कई सारे खिलाड़ी किस तरह से फिरकी ले रहे हैं, वीडियो में हम जानेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट मेरी यही है कि अगर आप भी मेरी तरह टीम इंडिया के फैन हैं, जी हाँ इंडिया के फैन हैं, तो वीडियो को लाइक करना, अपना सपोर्ट दिखाना इंडिया के लिए, और कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो आपके फेवरेट खिलाड़ी का नाम, या फिर आप ये भी बता सकते हो कि इंडिया के इस लॉस में आप मेन रीजन क्या मानते हैं। सबसे पहले हम विराट कोहली का रिएक्शन जानते हैं कि आखिर उन्होंने इस हार का क्या कारण बताया। उसके बाद एक एक करके उन सारे दिग्गजों का रिएक्शन हम जानने वाले हैं। ऑस्ट्रेलियन एंड पाकिस्तान भी शामिल है उसमें, तो शुरू करते हैं एक एक करके। शर्मनाक प्रदर्शन से बेहद आहत भारतीय कप्तान विराट कोहली ने माना कि उनके पास ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहले डे नाइट टेस्ट में मनोबल तोड़ने वाली हार को व्यक्त करने के लिए शब्द नहीं है। कोहली ने अपनी टीम के न्यूनतम स्कोर के लिए बल्लेबाजों को दोष दिया है, जिन्होंने किसी तरह का जज्बा ही नहीं दिखाया। कोहली ने मैच के बाद कहा, भावनाओं को शब्दों में व्यक्त करना बहुत मुश्किल है। हमारे पास साठ रन के करीब बढ़त थी, इसके बाद भी हमारी जो टीम बिखरी है उसे हम कैसे शब्दों में व्यक्त करें। कोहली ने कहा, आप दो तीन दिन तक कड़ी मेहनत करके खुद को अच्छी स्थिति में रखते हो और एक अचानक घंटे में स्थिति सारी बदल जाती है और फिर जीत असंभव बन जाती है। उन्होंने कहा, मुझे लगता है कि हमें आज थोड़ा जज्बा दिखाना चाहिए था। तो सबसे पहले जान लेते हैं सुनील गावस्कर ने क्या कहा। भारतीय बल्लेबाज जिस तरह से आउट हुए उसके लिए सिर्फ उन्हें दोष देना ठीक नहीं है, क्योंकि ये पूरी तरह से ऑस्ट्रेलियंस की शानदार गेंदबाजी थी। जी हाँ, ऐसा कुछ मानना है सुनील गावस्कर का। वहीं Sachine Tendulakar का क्या मानना है, उन्होंने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट करते हुए लिखा, जिस तरह से इंडिया ने पहली पारी में गेंदबाजी और बल्लेबाजी की वो ड्राइवर सीट पर थे, लेकिन आज ऑस्ट्रेलियंस ने धमाकेदार खेल दिखाया। ये टेस्ट क्रिकेट की खूबसूरती है, ये आखिरी ओवर तक खत्म नहीं होता है। दूसरे हाफ में भारतीय टीम बुरी तरह से हारी, ऑस्ट्रेलिया को बधाई। इसके बाद वसीम जाफर ये लिखते हैं कि कभी-कभी अपार आनंद अपार दुख में कैसे परिवर्तित हो जाता है, इसका अनुभव मैंने आज किया। वहीं Virendra Sehwag ने कुछ शब्द लिखे, कुछ नंबर लिखे और उन नंबर को ओ टी पी को बताया और इन्हें भूलने के लिए कहा। कहा कि वो ओ टी पी जो भूलने के लिए है, अब जो यहाँ पे नंबर लिखे गए हैं ये सारे भारतीय क्रिकेटर द्वारा बनाए गए रन हैं। जी हाँ, ये इंडियन क्रिकेटर द्वारा बनाए गए रन ही हैं जो Virendra Sehwag ने ट्वीट करके लिखा और इन्हें भूलने के लिए बताया गया है। वहीं माइकल वॉन ने क्या लिखा, माइकल वॉन कहते हैं कि बोला था ना, भारत इस सीरीज में बुरी तरह से हारेगा फोर जीरो से। माइकल वॉन ने अपने ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट करके लिखा। शोएब अख्तर ने क्या लिखा, शोएब अख्तर लिखते हैं, मैंने देखा कि भारत ने बोर्ड पर तीन सौ उनहत्तर रन लगा दिए, फिर मैंने अपनी आंखें मसली और ध्यान से देखा तो मुझे छत्तीस नजर आया और नौ से पहले स्लैश दिखा।
शर्मिंदा करने वाली हार, उन्होंने हमारा लोएस्ट स्कोर का रिकॉर्ड तोड़ दिया, इससे खुश हूं। खैर ये सब क्रिकेट में होता है। वहीं दोस्तों कई लोगों का मानना ये भी है कि रोहित शर्मा की वापसी जल्द करा दी जाए, जिसमें रिकी पॉन्टिंग भी शामिल है, उनका भी कहना है। सुनील गावस्कर भी यही कह रहे हैं कि रोहित की वापसी से टीम मजबूत बन सकती है। हालांकि अब विराट कोहली आपको टेस्ट खेलते हुए नहीं दिखाई देंगे क्योंकि वो लीव यानी छुट्टी पर चले गए हैं। तो खैर ये कुछ भी हो मामला, लेकिन आगे के लिए टीम इंडिया का कैसे रहेगा कॉम्बिनेशन नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना।